Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the calamine lotion. Calamine lotion की जो ऐसा लोशन है कि जो खुजली के लिए काफ़ी बेस्ट रहता है, कि जैसे आपको स्किन ऊपर एलर्जी के कारण जब हमें खुजली होती है, ITCHING होती है, तो ये SKIN ALLERGY के कारण होने वाली खुजली के लिए, ITCHING के लिए ये काफ़ी बेस्ट रहता है लोशन के, जिसके कारण आपको खुजली के अंदर काफ़ी राहत मिलती है और उससे जो इरिटेशंस होते हैं स्किन के ऊपर, जो ITCHING आपको होती है वो काफ़ी रिलीफ हो जाती है उससे। तो जानते हैं CALAMINE LOTION के बारे में डिटेल में। EXPERT LECTURE BY AMAR SIR, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for being a 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture on app PHARMAROCKS. तो PHARMAROCKS का मोबाइल ऐप भी आप यूज़ करते हो और जहाँ पे, अ, study material, video lecture, test series solve कर सकते हैं। The information given in this video is for educational purpose only. The images and content used for purpose of detailed explanation of marketed formulation with students. Our content of this lecture is not for promoting any brand or products. The information is for improve the knowledge of various product and their basic use. तो ये डायग्राम के अकॉर्डिंग टू आपने बहुत सारे अलग-अलग ऐसे फेमस ब्रांड्स देखे होंगे CALAMINE LOTION के, कि जो पीरामल हेल्थ केयर का ये प्रोडक्ट है कि लैक्टो कैलेमाइन, आपने देखा होगा कि इसके भी काफ़ी बेनिफिट्स है कि जिसके अंदर भी मेन जो कंटेंट है that is calamine है। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं CALAMINE LOTION, फिर केयर प्लस का ये प्रोडक्ट है CALAMINE LOTION। उसके अलावा, अ, हिमालय का आपने देखा होगा कि सूथिंग कैलेमाइन बेबी लोशन की जो छोटे बच्चों के लिए रहता है स्पेशली, कि छोटे बच्चों के अंदर जब कोई ITCHING होती है, स्किन इरिटेशंस होते हैं, तो उनके लिए भी ये काफ़ी बेस्ट रहता है। एज वेल एज ये मार्कल का कैलेमाइन आपने देखा होगा, CALAMINE LOTION, तो ऐसे बहुत सारे आपको CALAMINE LOTIONS के जो प्रिपरेशन है वो अलग-अलग ब्रांड से मिल जाती है। तो सबसे पहले ज़रूरी है जानना कि CALAMINE LOTION क्या है। तो what is the CALAMINE LOTION? तो calamine is also known as a CALAMINE LOTION is a medication use to treat mild itchiness.
माइल्ड इचीनेस मतलब कि जब नॉर्मल सी खुजली होती है उस वक्त ये काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है। जब माइल्ड इचीनेस होती है, कम, काफ़ी कम अमाउंट में खुजली होती है, उसी वक्त जब आप CALAMINE LOTION लगा के ट्रीटमेंट कर दो तो आगे जाके कोई मेजर स्किन डिसीज नहीं होती आपको, कि जब माइनर सिम्टम हो। कि बात यह है कि जब किसी भी खुजली के माइनर सिम्टम है और ये माइनर सिम्टम्स के दौरान ही आप समझो कि CALAMINE LOTION से वो खुजली को क्योर कर देते हैं, तो आगे जाके वो मेजर प्रॉब्लम के अंदर कन्वर्ट नहीं होगा। तो मेन बेनिफिट ये है CALAMINE LOTION का कि जब आपको माइल्ड इचीनेस होता है, SKIN ALLERGY हो जाती है, उस वक्त जब आप CALAMINE LOTION को स्किन ऊपर अप्लाई करते हैं तो ये काफ़ी फायदेमंद रहता है। This includes for sunburn, even सूर्य प्रकाश के कारण भी आपकी स्किन, जब स्किन का बर्निंग होता है, स्किन बर्न होती है, कि जब हमारी जो त्वचा है वो सूर्य के प्रकाश के कारण, यूवी लाइट के कारण जब डैमेज होती है तो उसको भी रिपेयर करने के लिए, कि जो हम बात करते हैं कि स्किन रिपेयर की जो बात होती है कि स्किन रिपेयर डैमेज, कि जो स्किन को जो रिपेयर करती है डैमेज के बाद due to UV lights, UV light के कारण भी समझो कि आपकी स्किन डैमेज हुई है, तो स्किन रिपेयर के लिए भी हम ये CALAMINE LOTION को आपकी स्किन ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जब इंसेक्ट बाइट, कि जब आप किसी जगह पे घूमने गए हैं या फिर आपके घर पे ही किसी इंसेक्ट के कारण आपको बाइटिंग हुआ है, तो वो इंसेक्ट बाइट के अंदर भी काफ़ी हेल्पफुल रहता है ये। कि इंसेक्ट बाइट के बाद समझो कि आपको इचीनेस स्टार्ट हो गई है, उसके अलावा खुजली हो रही है, तो जब आप ये CALAMINE LOTION लगाते हैं तो उससे आपको राहत मिलती है। फिर poison ivy and poison oak, कि जो पॉइजन्स के कारण जब स्किन ऊपर इन्फेक्शन होता है, एलर्जी होती है और जब उसके कारण आपको खुजली होती है तो उसमें भी काफ़ी इफेक्टिव साबित हो। And other mild skin condition, कैसे दूसरे बहुत सारे ऐसे जो माइल्ड स्किन कंडीशन होती है, माइल्ड SKIN ALLERGY होती है, उसमें भी CALAMINE LOTION जो है वो काफ़ी फायदेमंद रहता है। It may also help to dry out skin irritation, कि जो स्किन इरिटेशन होता है उसमें से आपको देता है रिलीफ।
कि मेन तो हमारा मोटिव यही होता है कि कोई भी प्रॉब्लम में से हमें रिलीफ मिले, राहत मिल जाए, तो CALAMINE LOTION लगाने से हम स्किन इरिटेशन से हमें राहत मिलती है। It also applied on the skin as a cream और लोशन। कि CALAMINE LOTION की जो प्रिपरेशन है वो जैसे हम कोई क्रीम लगाते हैं, कोई बॉडी लोशंस लगाते हैं, सेम लाइक दैट स्किन ऊपर एज अ एक्सटर्नल प्रिपरेशन आपको यूज करना है कि वो रहेगा एक्सटर्नल प्रिपरेशन कि स्किन के टॉपिकल लेयर पे ही आपको उसको अप्लाई करके जहाँ पे आपको खुजली हो रही है, जहाँ पे स्किन इरिटेशन है, वहाँ पे ये अप्लाई किया जाता है। साइड इफेक्ट्स में इंक्लूड स्किन इरिटेशन। तो ये इसलिए कि जब आप एक्सेसिव अमाउंट में यूज करें, कि जब when use in excess amount, ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है कि साइड इफेक्ट में include the skin irritation if excessive use, कि जब आप एक्सेसिव यूज कर लेते कि जब माइल्ड ही लगाना चाहिए, एक्सेसिव समझो कि आप यूज करोगे तो उसके कारण आपको फिर स्किन इरिटेशन होगा। तो जरूरी है कि आप जो है वो उसको एक्सेसिव अमाउंट में यूज ना करें। और ये तो नियम ही है कि किसी भी चीज़ को एक्सेसिव यूज़ नहीं करना चाहिए, उससे ऑलवेज साइड इफेक्ट होगी। चाहे कोई आप टैबलेट खाते हो, कोई इंजेक्शन लेता है, कोई भी मेडिसिन लेते हो, उसके साइड इफेक्ट तो होते ही कि जब हम उसे एक्सेसिव यूज़ करें। तो सेम नियम यहाँ पे भी लागू पड़ता है। तो it may be use as a antiseptic and astringent, कि जो हम फार्माकोलॉजी या फिर PHARMACEUTICS के लैंग्वेज में जो बात करें तो CALAMINE LOTION जो प्रिपरेशन है वो एंटीसेप्टिक है, कि जब कोई स्किन ऊपर सेप्टिक होता है उस वक्त हम उसको अप्लाई करते हैं। और एस्ट्रिंजेंट प्रिपरेशन की जब आप स्किन ऊपर अप्लाई करते हैं तो वो आपको कूलिंग सेंसेशन प्रोवाइड करती है। तो वो जो यूज होता है एक्जेमा के अंदर, as well as impetigo, sunburn, dermatitis, itching, varicose ulcers and psoriasis. तो ये सभी जो हम कहें ये कंडीशन कि जब हमें खुजली होती है, खाज होता है, तो ये सभी टाइप के जो स्किन इन्फेक्शंस के अंदर कि ये सब ऐसी कंडीशन है कि जो हम कह सकते हैं उनको माइनर स्किन डिसीज, कि जब माइनर स्किन डिसीज होती है शुरुआत के स्टेजेस के अंदर और उसी को जब समझो कि CALAMINE LOTION से हम ट्रीट कर दे तो आगे जाके आपको कोई ऐसे हायर एंटी फंगल मेडिकेशंस भी लेने ना पड़े और ना ही कोई ऐसी स्पेशलाइज्ड ट्रीटमेंट करवानी पड़े कि शुरुआत के माइनर सिम्टम से ही हम वो खुजली को अच्छे से क्योर कर दे और फिर से आपकी जो स्किन है वो हो जाए नॉर्मल।
तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखनी है कि CALAMINE LOTION होता है फॉर एक्सटर्नल यूज ओनली, कि उसको एक्सटर्नली ही अप्लाई किया जाता है स्किन के ऊपर। तो ये आपको चीज़ ध्यान रखनी कि जहाँ पे भी आपको यहाँ पे जो, अ, लेबल आप देख रहे हैं उसके अकॉर्डिंग कि जहाँ पे आपको डिसीज है, स्किन डिसीज, कि जहाँ पे आपको एक्जेमा जैसा लग रहा है, सनबर्न जहाँ पे हुआ है, स्किन डर्मेटाइटिस का प्रॉब्लम है, ईचिंग हो रही, खुजली हो रही है, तो वहीं पे उसको आप अप्लाई करें। इवन जो सोराइसिस होता है उसमें भी ये काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है, बिकॉज ये एंटीसेप्टिक एंड एस्ट्रिंजेंट एक्टिविटी है उसके पास। तो ये देखिए कि जो CALAMINE LOTION के अंदर जो इंग्रेडिएंट्स डाले जाते हैं, कि जैसे कि इसके अंदर फर्स्ट है कैलेमाइन है, तो उसके अंदर रहा जो कैलेमाइन कि जो एटलीस्ट अराउंड समझो कि 100 एम एल प्रिपरेशन हो तो उसके अंदर कैलेमाइन एटलीस्ट 15 ग्राम जितना होता है। और उसका जो रोल है, तो कैलेमाइन का रोल होता है anti itch medicine. Anti itch मतलब कि जो खुजली जो है होती है हमें, तो उसके समय हमें काफ़ी जो है वो राहत देता है। उसके अलावा कूलिंग सेंसेशन प्रोवाइड करते हैं कि कूलिंग सेंसेशन इसलिए कि जब खुजली होती है तो आप समझो कि वहाँ पे आ, क्या होता है, आपको काफ़ी इरिटेशन होता है, कई बार पेन भी होता है, तो वो पेन रिलीफ हो जाए, एज वेल एज वहाँ पे जब कूलिंग सेंसेशन होता है तो आपको काफ़ी राहत मिलती है। और एंटी इचिंग, तो इचिंग कम हो जाती है और साथ में कूलिंग सेंसेशन, तो आप जो है वो काफ़ी सुकून फील करते हैं after applying this calamine lotion. फिर जो जिंक ऑक्साइड है उसके अंदर इंग्रेडिएंट होता है वो एटलीस्ट 5 ग्राम की क्वांटिटी में होता है। उसके फंक्शन होते हैं कि वो एंटीसेप्टिक के तौर पे काम करता है, एस्ट्रिंजेंट होता है एंड स्किन को प्रोटेक्ट करता है। तो उसके कारण जो डैमेज स्किन है वो रिपेयर भी होती है, उसके ऊपर कूलिंग सेंसेशन होता है और एंटीसेप्टिक के कारण वहाँ पे जो भी कोई जर्म्स है, कोई बैक्टीरिया है, कोई फंगस है, वो सब जो है वो क्या हो जाते हैं, किल हो जाते हैं। फिर उसके अंदर बेंटोनाइट ऐड किया जाता है एज अ सस्पेंडिंग एजेंट कि जो उसकी विस्कोसिटी मेंटेन करते कि जो हम देखे थे जो लोशन जैसी प्रिपरेशन हमें देखने को मिलती है वो बेंटोनाइट के कारण। ग्लिसरीन उसमें होता है अराउंड 5 एम एल कि जो prevent the drying of lotion as well as emollient के तौर पे काम करता है कि स्किन को मॉइस्चराइज भी करता है। स्किन का जो मॉइस्चर है वो अच्छे से प्रिवेंट रखता है कि जिसके कारण ऐसा ना हो कि कैलेमाइन लगाने से स्किन ड्राई हो जाए, बट ये लोशन के अंदर हम जब प्रिपरेशन बनाते हैं ग्लिसरीन भी उसके अंदर ऐड होता है कि जो इमोलियंट प्रॉपर्टी देता है। फिर फिनॉल आप देखो, उसके अंदर फिनॉल डाला जाता है कि फिनॉल प्रिजर्वेटिव का काम करता है और साथ में एंटी माइक्रोबियल एजेंट कि स्किन ऊपर कोई वायरस के कारण, समझो कि कोई बैक्टीरिया के कारण, कोई पैरासाइट के कारण, किसी इंसेक्ट के कारण, एज वेल एज जो हम कहें कि फंगस के कारण आपको इरिटेशन हुआ है और उसके कारण एलर्जी हुई है, तो फिनॉल जो है वो वायरस को या फिर बैक्टीरिया, पैरासाइट से इंसेक्ट है वो सभी को जो किल करके एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी जो है वो प्रोवाइड करेगा। और फिर जो वाटर है तो व्हीकल के तौर पे कि उसके अंदर जो हम लोशन जैसा प्रिपरेशन बनाते हैं उसके लिए हम ऐड करते हैं उसके अंदर ये वाटर। तो इस तरह से ये इंग्रेडिएंट्स और उसके सामने रोल या फिर उसके हम देखें कि बेनिफिट्स इन अवर प्रिपरेशन। तो यूजेस ऑफ CALAMINE LOTION की CALAMINE LOTION जो यूज होता है टू ट्रीट माइल्ड इचीनेस की जस्ट माइनर खुजली होती है कि यहाँ पे इस तरह से आप समझो कि आपको किसी भी टाइप के स्किन के ऊपर इचीनेस है, रैशेस है, सनबर्न है, इंसेक्ट बाइट के कारण इरिटेशन है, पॉइजन के कारण, poison oak, poison ivy, skin rashes, mild skin condition, ये सभी के अंदर ये जो है वो काफ़ी रहता है पावरफुल। तो CALAMINE LOTION ऐसे एक पावरफुल प्रिपरेशन है कि जो ये सभी टाइप के जो स्किन इन्फेक्शंस जो हम कहते हैं माइल्ड स्किन कंडीशन उसके अंदर रहता है एकदम पावरफुल। किस तरह से आप जस्ट स्मॉल आपके हाथ में लेकर या फिर डायरेक्टली जो अफेक्टेड पार्ट है वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो छोटे बच्चों के लिए भी CALAMINE LOTION का जो कैलेमाइन बेबी लोशन प्रोडक्ट भी अवेलेबल होती है कि जो उसके अंदर हर्बल इंग्रेडिएंट्स रहते हैं कि जो प्रोटेक्ट करते हैं बेबी की स्किन को from itching and rashes due to allergic reaction, insect bite, chicken pox और प्रिकली हीट। तो ये सभी के कारण कि जिसके अंदर ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स भी ऐड होते हैं कैलेमाइन के अंदर, और मेन कैलेमाइन तो उसके अंदर होता ही है कि जो एंटीसेप्टिक का काम करता है, स्किन के जो इरिटेशन है उसको कम करता है, कूलिंग सेंसेशन प्रोवाइड करता है और मेन तो जो ITCHING है वो कम कर देता है। तो कैलेमाइन का बेबी लोशन भी अवेलेबल होता है कि जो सेफ रहता है। This is a safe for the baby. उसके अलावा आपने लैक्टोकैलेमाइन भी देखा होगा कि जो market preparations which contain the casein, phenol beside the normal constituents. Casein act as a soothing agent while phenol act as a preservative as well as antiseptic.
तो यहाँ पे एक प्रिकॉशन है कि should not be applied on wound और इंजर्ड एरिया के। यहाँ पे देखो कि जब इस तरह से जो वाउंड हो, कैसे जो वाउंड है कि जिसमें से जो ब्लड है वो बाहर निकल रहा है, ब्लड का क्या हो रहा है, आउटफ्लो। तो ऐसी जगह पे कहीं कभी भी जो है हमें CALAMINE LOTION नहीं लगाना चाहिए कि should not be applied on the wound और injured area because it precipitate the protein and form a layer which prevent the healing. So do not use calamine on open wound. तो ये एक आपके लिए वार्निंग है कि कंप्लीटली प्रोहिबिटेड रहता है कि जैसे ये ओपन वाउंड होते हैं कि जहाँ से ब्लड बाहर आता हो तो वहाँ पे CALAMINE LOTION जो है वो हमें अप्लाई नहीं करना है, सिर्फ वहीं पे अप्लाई करना है कि जहाँ पे माइल्ड स्किन इरिटेशंस हो। So thank you for for attending this lecture. PHARMAROCKS का जो लेक्चर्स होते हैं उसके पीडीएफ एंड पीपीटीज आपको PHARMAROCKS की ऐप ऊपर मिल जाएंगी। Android app as well as Apple iPhone app store दोनों पे आप ऐप को एक्सेस कर पाओगे। Thank you for watching. Join कर सकते हैं व्हाट्सएप ग्रुप, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series, video lecture on app PHARMAROCKS। तो डाउनलोड करिए PHARMAROCKS, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.